दोस्तों फिर से एक बार स्वागत है आपका नए ब्लॉग में। तो चलिए शुरू करते हैं सफ़र साथ में। देख सकते हैं जैसे कि रमन साइंस सेंटर के अंदर की जो बिल्डिंग है दोस्तों, उसमें जो प्रोजेक्ट्स रखे हुए वो इस ब्लॉग में मैं आपको दिखा रहा हूँ। और एक ही वीडियो में सब कुछ कवर नहीं हो सकता, इसलिए इसके ऊपर दो तीन वीडियो आगे में आएंगी दोस्तों। तो आप ज़रूर चैनल के साथ जुड़ जाइए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। जैसे कि देख सकते हैं ये हेलीकॉप्टर का इंजन है, कितना हेवी इंजन होता है दोस्तों, और उसे लेकर उड़ना एक बहुत ही इंजीनियरिंग का नायाब नमूना ही कह सकते हैं दोस्तों। हेलीकॉप्टर या एविएशन टेक्नोलॉजी जो है दोस्तों ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देख सकते हैं कितना भारी भरकम हेवी इंजन है दोस्तों ये। जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, इसे लेकर अगर हेलीकॉप्टर उड़ता है तो सोच सकते हैं कितना पावरफुल शक्तिशाली ये इंजन होगा। तो इसी तरीके से काफ़ी इंफॉर्मेटिव प्रोजेक्ट्स यहाँ पर रखे हुए हैं। मैं तो कहूँगा कि अगर आप नागपुर से हो या नागपुर अगर आपका आना जाना होता है तो एक बार अपने बच्चों के साथ में ज़रूर जाइए दोस्तों, बच्चों को ज़रूर दिखाइए, काफ़ी उन्हें पसंद आएगा। ये रमन साइंस सेंटर में जो रखे हुए प्रोजेक्ट्स है वो सब काफ़ी सीखने लायक भी है दोस्तों। छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन और एक नॉलेज एडिशन जो बोल सकते हैं दोस्तों वो ज़रूर होगा। यहाँ पर आकर आपके नॉलेज में एडिशन ज़रूर होगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ दोस्तों। भले ही आपका एक दिन आप निकालिए, एक दिन तो नहीं लगेगा दोस्तों, कम से कम दो से तीन घंटे आप ज़रूर निकालिए दोस्तों। ये देख सकते हैं एक एक्रोबैटिक अम्ब्रेला, कसरती छतरी जिसको कहा गया है, कसरती छाता। देखिए किस तरीके से वो एक छाता जो है दोस्तों एक कटआउट से बाहर निकलते हुए आपको दिखेगा। ये देखिए काफ़ी सुंदर लग रहा है दोस्तों, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बच्चे भी काफ़ी इंटरेस्टिंगली देखते हैं ऐसी चीज़ें। तो ऐसा कुछ अगर उन्हें दिखाया जाए तो उनकी भी साइंस के प्रति रुचि जो है, इंटरेस्ट जो है वो बढ़ता है दोस्तों धीरे धीरे करके। और यही हमारा काम है कि बच्चों को साइंस के प्रति, विज्ञान के प्रति उनकी उनका जो इंटरेस्ट है वो हम लोग बढ़ाते जाए बचपन से ही, तो एक काफ़ी अच्छे नागरिक हम लोग, एक काफ़ी अच्छे युवा को हम लोग तैयार करने में सक्षम रहेंगे, ऐसा मेरा मानना है। देख सकते हैं ये साइक्लोन कैसे जनरेट होता है, उसका ये प्रोजेक्ट है यहाँ पर रखा हुआ, ये देख सकते हैं आप। और जैसे जैसे आप यहाँ पर देखते जाएंगे आगे कि हर एक प्रोजेक्ट के ऊपर नेम प्लेट्स और काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्क्रिप्शन भी दिए हुए हैं। तो ये जैसे देख सकते हैं वर्टेक्स पानी के अंदर जो भंवरा तैयार होता है दोस्तों वो किस तरीके से बनता है, किस तरीके से उसका निर्माण होता है और वो कितना शक्तिशाली हो सकता है, ये आप इस प्रोजेक्ट में देख पा रहे हैं। तो देखिए अभी जो ट्यूब में जो पानी रखा हुआ है दोस्तों वो घूमना शुरू हुआ है। इस त, इसी तरीके से भंवरा बनता है जो तालाब या फिर नदियों में होता है।
देखिए पानी अभी घूमना शुरू हो गया है, धीरे धीरे करके उस भंवरे का निर्माण होता हुआ आपको जरूर दिखेगा। देखिए वीडियो में आगे काफ़ी एक इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स रखे हुए दोस्तों। वो देखिए भंवरा अभी बनना शुरू हो गया है। कितना ये तो छोटा सा सैंपल है दोस्तों। जब सोचिए न बड़े बड़े नदियों में या फिर तालाबों में जब बनता होगा तो वो कितना पावरफुल रहता होगा। बड़े बड़े जानवरों को भी दोस्तों वो खींच लेता है। काफ़ी वीडियो है यूट्यूब पे वर्टेक्स के, आप ज़रूर देखिए। बहुत जल्दी वो अपने तरफ खींच के पानी में डुबो कर लेके जाता है। तो इसी तरीके के ढेर सारे प्रोजेक्ट्स, और ये जो है ये बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। और ये देख सकते हैं कुछ अलग अलग प्रोजेक्ट्स ये आपको देखने मिलेंगे। तो आ, सब कुछ एक ही वीडियो में कवर करना मुश्किल होता है दोस्तों, तो इसके लिए चैनल से जुड़िए, आगे भी वीडियो आते रहेंगे। और मैं चाहूँगा कि आप सब्सक्राइब करके रखो, वीडियो को लाइक ज़रूर करो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव अगर लगा हो, इंटरेस्टिंग लगा हो तो। और वीडियो यहाँ तक देखने के लिए मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ और धन्यवाद दिल से कि आपने यहाँ तक वीडियो देखा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you.